हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल झारखंड एजुकेशन में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे JSSC द्वारा पिछले एग्जाम में पूछा गया झारखंड से संबंधित जो भी प्रश्न है उसे हम यहाँ पर देखने वाले हैं। यानी झारखंड सामान्य ज्ञान का जो Previous Year का क्वेश्चन है उसे हम यहाँ पर देखेंगे। फ्रेंड्स, आप लोग को जानकारी होना चाहिए कि यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग को जो कि दो चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए, जिसमें कि सबसे पहला यदि देखा जाए तो Previous Year के जो क्वेश्चन होते हैं, यानी Previous Year के जो क्वेश्चन होते हैं उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। और दूसरा यदि बात करें तो आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उसका सिलेबस जो है कि आप लोग को जानकारी होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जो है कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को JSSC द्वारा जो पिछले एग्जाम में जो कंडक्ट कराया गया है, JSSC के द्वारा जो एग्जाम में जो झारखंड से संबंधित जो प्रश्न पूछा गया है उन प्रश्नों को हम यहाँ पे करेंगे। आप लोग को बता दें फ्रेंड्स कि जितने भी एग्जाम लिए जाते हैं उसमें जो है कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ऐसे होते हैं प्रश्न जो कि प्रीवियस, Previous Year के होते हैं, यानी जो पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, और तीस से चालीस प्रतिशत ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि नए प्रश्न बनते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग को जो कि Previous Year के क्वेश्चन जो है देखना बहुत ही ज़रूरी है। देखने से आप लोग को आइडिया भी लग जाएगा फ्रेंड्स कि कहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, JSSC द्वारा जो है कि बार बार कहाँ से प्रश्न पूछा जाता है और कौन कौन से प्रश्न जो है कि किस किस टॉपिक से पूछा जाता है, इसके बारे में आप लोग को आइडिया लग जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को बिना स्किप के बाद लास्ट तक देखिएगा और यदि चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह का आगे जो भी वीडियो जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, यह Previous Year Question का यह पहला वीडियो है। इसी तरह के आप लोग को जो है कि आगे वीडियो आते मिलती रहेगी। आप जो है कि रेगुलर वीडियो को देखते रहिएगा फ्रेंड्स। अगर आप Previous Year Question भी यदि आप कर लेते हैं तो आपका जो कि झारखंड जीके का जो है उसमें बहुत पकड़ आप लोगों का हो जाएगा। आप देखिएगा फ्रेंड्स, अपने आप में यह अनुभव भी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिएगा जो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर देख रहे होंगे कि यह झारखंड का एक जिला है जहाँ पचास एकड़ भूमि का एक बड़ा तालाब हुआ करता था और किंवदंती के अनुसार कोई भी व्यक्ति तैरकर अथवा हाथी पर या नाव पर तालाब को एक छोर से दूसरे छोर पार नहीं कर पाया है। और यह यदि ऐसा ने यदि किसी ने ऐसा दुस्साहस भी किया जी तो उसके पांव घेरे में फंस जाते हैं और वह अपने आप को जल समाधि में जल पाता था। और इस ज़िले का नाम बताना है फ्रेंड्स जहां पर यह तालाब था, यानी कि यह जो तालाब है वह किस ज़िले में स्थित है उस ज़िला का नाम बताना है। तो यहाँ पे यदि ऑप्शन देखा जाए फ्रेंड्स, ऑप्शन है गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, गुमला। तो इसका जो सही जवाब होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए गोड्डा, यानी कि यह जो तालाब था वह गोड्डा जिला में, यानी इसका जो ऑप्शन ए है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिएगा, जो दूसरा प्रश्न दिख रहा होगा कि देश में देश की जनसंख्या लगभग ब्लैंक से यहाँ पर हिस्सा झारखंड की जनसंख्या आच्छादित करता है। यानी 2011 की जनगणना के अनुसार पूछ रहा है जो देश की जो जनसंख्या है, ठीक है, वह देश की जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत जो हिस्सा है वह झारखंड की जनसंख्या जो है वह आच्छादित करती है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार यदि देखा जाए फ्रेंड्स तो यहाँ पे इसका सही जवाब होना चाहिए था दो दशमलव सात दो प्रतिशत सही जवाब इसका होगा। यहाँ पे आप थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, जो यहाँ पे देख रहे हैं सिक्स की जगह आप सेवन कर लीजिएगा। तो 2011 की जनगणना के अनुसार जो देश की जनसंख्या में झारखंड का यदि देखा जाए तो दो दशमलव सात दो प्रतिशत जो है यह झारखंड का जो जनसंख्या है वह आच्छादित करता है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन बी जो है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, देवघर में बैजनाथ मंदिर धाम के ब्लैंक्स में शिव के एक शिव ज्योतिर्लिंग है और साथ ही वह ब्लैंक शक्तिपीठों में एक शक्तिपीठ है। यानी यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो देवघर में बैजनाथ मंदिर है, आप लोग को मालूम भी होगा ये, तो जो देवघर में बैजनाथ मंदिर है वहाँ पे जो है कि कितने जो है कि शिवलिंग, शिव के ज्योतिर्लिंग हैं और वहाँ पे कितने शक्ति शक्ति पीठ हैं। तो यहाँ पे यदि ऑप्शन देखा जाए फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर होगा यहाँ पर बारह जो है कि शिवलिंग है, ज्योतिर्लिंग शिव का, और जो इक्यावन जो है कि इकतीस सॉरी इक्यावन जो है कि शक्तिपीठ है। यानी यहाँ पे ऑप्शन जो सी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, स्क्रॉल चित्रकला का श्रेय झारखंड की निम्न जनजाति को जाता है। जो स्क्रॉल चित्रकला है यह झारखंड के जो किन जनजाति को है कि यह जाता है। ऑप्शन है संथाल, खरवार, सबर, ठीक है, सबर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका यदि सही जवाब देखा जाए तो ऑप्शन नंबर जो सी है सबर, इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे जो ऑप्शन सी है देखिएगा, यहाँ पे सी होना चाहिए सबर, यह सही जवाब है। चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं, गलत कथन की पहचान करें। जो इसमें से गलत कथन है उसे जो है कि पहचान करना है। कथन क्या है, यहाँ पे ए नंबर में आप देख रहे होंगे कि दनसाई और सोहराई जहाँ युवा वर्ग करम की रात को गाता है और नाचता है। यानी कि दनसाई और सोहराई जो है जहाँ पे क्या करते हैं, युवा वर्ग के जो हैं वह करम की रात को गाते हैं और वहाँ पर नाचते हैं। ठीक है, तो यदि देखा जाए तो यह जो है कि सही है। और यदि नेक्स्ट यहाँ पे देखें जो टूसू, ठीक है, टूसू फसल पर्व मुख्यतः अविवाहित कन्याओं द्वारा मनाया जाता है। तो टूसू जो फसल पर्व एक प्रकार का यह है, ठीक है, और यह जो है कि अविवाहित कन्याओं के द्वारा, अविवाहित महिलाओं के द्वारा जो है कि यह मनाया जाता है। यानी इसका जो बी है पॉइंट ये भी सही है। अगला प्रश्न, सॉरी अगला पॉइंट यहाँ पर देखते हैं जो ऑप्शन है सरहुल, जहां साल और महुआ के फूलों का प्रयोग आनुष्ठानिक रूप में किया जाता है, यानी सरहुल, ये भी सही है, यानी इसका जो सी ऑप्शन है ये भी बिल्कुल सही है। तो जब तीन ऑप्शन सही है तो यहाँ पे आपका जो फोर नंबर का है ये जो है कि खुद से सही हो जाएगा, मतलब कि ये गलत है, इसलिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि माघी पूजा ओंग जनजाति का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है, जो कि यह गलत है, यानी इसका जो ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बॉक्साइट के आच्छादित भंडार की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारतवर्ष में स्थान है। तो बॉक्साइट के आरक्षित, ठीक है ना, आरक्षित बॉक्साइट के आरक्षित भंडार की दृष्टि से यदि देखा जाए झारखंड का जो झारखंड राज्य का जो भारतवर्ष में स्थान है वह स्थान कितना है, तो सातवां स्थान, यानी इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी सातवां। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन झारखंड का धनुर्धर नहीं है, यानी कि इनमें से कौन से व्यक्ति हैं जो झारखंड के धनुर्धर नहीं है? मधुमिता कुमारी, पूर्णिमा महतो, दीपिका कुमारी और अरुणा मिश्रा। इसमें जो सही जवाब होगा option number D Aruna Mishra. ये जो है कि झारखंड के धनुर्धर नहीं है। और बाकी जो तीन ऑप्शन देख रहे हैं मधुमिता कुमारी और पूर्णिमा महतो और दीपिका कुमारी, इन तीनों का संबंध जो है यह इनका इनका जो संबंध है वह झारखंड राज्य से है और ये तीनों जो हैं कि एक धनुर्धर हैं, ठीक है, यानी कि इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, यह त्यौहार मुख्यतः पशुओं के लिए है। तो पशुओं के लिए त्यौहार कौन सा है? वंदना, यहाँ पर देखना बदना और जनी शिकार, रोहिणी और हलपुलिया, हल पुनिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर ए बदना, ठीक है ना। वंदना जो है यहाँ पर देख रहे हैं, यह जो त्यौहार है यह पशुओं के लिए त्यौहार है, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा वंदना, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि प्राचीन काल में इसे राजा कटंग देव द्वारा शासित बीरू कैलाशपुर परगना के नाम से जाना जाता था। यानी जो प्राचीन काल में पुराने समय में जो है इसे राजा कटंग द्वारा, कौन से राजा द्वारा? कटंक देव द्वारा जो है इसे शासित बीरू कैसलपुर परगना यानी कि कैसलपुर परगना के नाम से जो है जाना जाता था। तो वह कौन सा जगह था? <clears throat> तो यदि देखा जाए वह जगह था सिमडेगा, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, सिमडेगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि टोकरी बनाने वालों का छोटा समुदाय जो अपने घरों की दीवारी पर प्रकृति पार्थिव रंगों में मुख्यतः पुष्पीय और जंगल आधारित मूल भावों का प्रयोग करते हैं, समुदाय का नाम बताएं।
तो उस समुदाय का जो है कि यहाँ पर नाम बताना है। तो उस समुदाय का जो नाम था वह तुरी, यानी यहाँ पे जो इसका ऑप्शन सी है वह सही हो जाएगा। ठीक है, तुरी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। झारखंड राज्य का सिंचित क्षेत्र जो है यानी कि जो सर्वोत्तम उत्तर है उसी को जो है कि यहाँ पर चयन करना है। तो झारखंड राज्य का जो सिंचित क्षेत्र है यानी कि जितने क्षेत्रों पर जो है कि सिंचाई किया जाता है उसे यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए तीन दशमलव जीरो जीरो सात लाख हेक्टेयर। ठीक है ना, यानी इसका ऑप्शन ए जो है वह सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पे जो अगला प्रश्न है, जोहार का विस्तारित रूप है, और यह जो है कि जोहार का फुल फॉर्म बहुत बार जो है कि JSSC के द्वारा एग्जाम में जो है कि पूछा गया है, यानी जोहार का यहाँ पे फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो यदि जोहार जोहार का फुल फॉर्म यदि देखा जाए तो Jharkhand opportunities for har harnessing rural growth, यानी इसका जो ऑप्शन ए है वह सही हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा, Jharkhand opportunities for harnessing rural growth, जो कि जोहार का फुल फॉर्म है। सो इसका जो ऑप्शन नंबर ए जो है वह सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न देखते हैं। जो अगला प्रश्न है यहाँ पे देख रहे होंगे कि झारखंड सरकार द्वारा भारत सरकार के निम्न में से कौन से नगर को स्मार्ट नगर के रूप में विकसित किए जाने का प्रस्ताव नहीं किया गया है। यानी यह जो Previous Year Question है तो उस समय तक यदि देखा जाए तो जो झारखंड सरकार द्वारा जो है भारत सरकार के जो निम्न शहर में से यानी कि कौन से शहर को जो है स्मार्ट नगर के रूप में विकसित करने का प्रस्ताव जो है कि नहीं किया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन जो दिख रहा है इसमें से जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी जामताड़ा, यानी यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन नंबर डी जो है जामताड़ा इसका सही जवाब होगा। अब यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स, ये जो देख रहे हैं अगला प्रश्न जो है यहाँ पे देखिएगा कि नीति आयोग की दिसंबर 2018 से जनवरी 2019 की अवधि के लिए महत्वाकांक्षी जिलों की सूची में झारखंड के कितने जिले शिखर पर हैं। यानी कि जो नीति आयोग है इससे यहाँ पर नीति आयोग की जो दिसंबर 2018 से लेकर जनवरी 2019 तक की अवधि तक यहाँ पे बात कर रहा है, इसमें से झारखंड के कितने ज़िले जो हैं वह महत्वाकांक्षी मतलब ज़िले जो कितने हैं जो कि शिखर पर हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हैं दो, तीन, चार और पाँच, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि तीन। ठीक है, ऑप्शन बी जो है इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न यहाँ पे, झारखंड में प्रवर्तित प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत का टोल फ्री नंबर है।
यानी जो झारखंड में प्रवर्तित जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो है, इसमें आयुष्मान भारत का जो टोल फ्री नंबर है, ठीक है, उस टोल फ्री नंबर के बारे में पूछ रहा है कि वह टोल फ्री नंबर कौन सा है। तो आप लोग देखे भी होंगे, बहुत जगह सुने भी होंगे। तो इसका जो टोल फ्री नंबर है वन फोर ट्रिपल फाइव, यानी इसका जो ऑप्शन सी है वह सही हो जाएगा, वन फोर ट्रिपल फाइव। यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए यहाँ पे ये जो प्रश्न देख रहे हैं ये आपका लास्ट प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, झारखंड में जनसंख्या घनत्व है, यानी झारखंड में जनसंख्या घनत्व के बारे में पूछ रहा है, तो कितना है, तो चार सौ चौदह व्यक्ति वर्ग प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी इसका जो सी ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। यानी कि झारखंड में जो जनसंख्या का जो घनत्व है वह चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, इसलिए इसका जो सी ऑप्शन, ऑप्शन जो है वह सही हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे देखा जाए तो आप लोगों को जो सोलह प्रश्नों को यहाँ पर झारखंड से संबंधित जो कि प्रीवियस ईयर के थे यहाँ से पूछा गया। तो यहाँ से देखने के बाद आप लोग को मालूम चला होगा फ्रेंड्स कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो हैं कि नदियों से, सॉरी क्या बोलते हैं कि आ, मेले से था, और ठीक है ना, त्यौहार से था, और ऊपर में आप देखे भी होंगे तो मालूम चला होगा जनगणना जो है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह का था, यहाँ से भी पूछा गया था, ठीक है, और मंदिर से लेकर भी था, ठीक। यहाँ पे जो भी मतलब यहाँ है खनिज भंडार, इन सबों से प्रश्न जो है कि पूछा गया था। तो ऐसे ही वीडियोज़ को पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। आप लोग को जो है कि प्रीवियस करने के बाद जो है कि आप लोग को जो झारखंड का सामान्य ज्ञान जो है उसमें आपकी जो पकड़ है वह अच्छी बन जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें, जिससे कि आगे जो भी वीडियो जाए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा वीडियो को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर भी करें। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय झारखंड।